नमस्कार मैं अर्चिना तिवारी आप सभी का स्वागत करती हूँ दराजधर्म पर फिलाल हमारी उपस्तिती हल्दवानी में है और आप सभी को पता है कि हल्दवानी अभी देश के लिए केंद्र बिंदो बना हुआ है कवरिज के तौर पर भी देखें अब बात कीजिएगा तो अतिक्रमन वाले जगे पर प्रिशाशन के द्वारा उन लोगों को हटाया तो पूरी करवाई आप लोग जानते हैं नेशनल वीडिया पर पूरी तरीके से चर्चा में है खबर मेरी उपस्तिती उस जगे से थोड़ी सी दूर बारा किलोमेटर दस बारा किलोमेटर दूर है यह चाहिए के मेंबर है तो मैं सबसे बात करके आप लोगों को सुनाना चाहती हूं और जो दो चर प्रशन जो बार-बार उठते हैं चाहिए वो भाईचारे के उपर प्रशन उठ जाए फिर जो देश में नफरत फैल रहा है उसको लेकर करके प्रशन उठ जाए फिर यह बात हो जाए कि भाया जैसे बांगलादेशी रोहिंगिया यह बहुत सारी शब्द है चैनल पर स्वागत है और यह सब जैसी इसी इसी एलाके के रहने वाले हैं मैं आप से सबसे पहले बात करते हpiej हूं के अब का नाम हश्मत अली है और मैं यहां की हैं जो इंसका करड़ा की है deduction है कि आप यहां के इंतिजामिया कमीपे जो है दरगारिंश की बह्ता हुँ जो भी हुआ गलत हुआ इसको किसी भी दसा में उचीत नहीं ठहरा जा सकता लेकिन परशासन का फेलियर कहिए या इंटेलेजेंस का फेलियर कहिए कि आपने एक धरम इस्तर को हटाने के लिए जो जल्दबाजी दिखाई मामला सुप्रिम कोट पहुंच चुका था हाइप सब्सक्राइब करना चाहिए था इसलिए कि अगर हाई कोट का जो भी जिसी जाना था तो जैसे देखिए बावरी मस्जिद के मामले में लब्बै कहा सारे देश के मुस्ताइब कहीं भी विरोध नहीं हुआ कहीं भी कुछ नहीं हुआ लब्बै कहा और बात ख़तम हो गई इतना बड़ा मुद्दा सुप्रीम कोट के से खतम हो गया तो इसी तरह अगर ऐसा किया जाता तो सायद यह जो हल्दवादी में हुआ हल्दवानी पे कलंक लगा और लेकिन इस सबके बीच भी अच्छी बात मैं आपको बताऊं कि उस छेत्र में हिंदू समाज भी रहता है और उनके मंदिर भी हैं हमें भी एक डर था हम हाला कि महां से 6 किलमेटर दूर हैं हमारे दिल में भी डर था कि कहीं ऐसा नहीं हो अगर पूरे सहर पूरे देश में फैलती जिसका बहुत उल्टा सरपड़ता हमाई समाज पर भी अगर बात की जाए कि मुस्लिम समाज की पर बात करें लिए अब लोगों के पास आई हूं बात चीत करने के लिए अच्छा आपने जो कहा अभी कि वहां पर जो है वो एक हलवानी के उपर कलंक लगा तो सबसे पहले इस कलंक के उपर क्या कहेंगे बहुं कि वह प्र्शाशन को अजनी प्रशाशन को इतनी जल्डी की लिक्षास पर और और खाली करवाने का प्रयास किया था लेकिन कोई उदर से कोई मिलता ही नहीं है में रिप्लाइए नहीं मिलता तो आखरी ऑप्शन यहीं था कि भाईया आतिकरमन को बल पूर्वा खटाया जाए मैं जहां तक मैं उनको डिफेंस आप कहीं ऐसा नहों मेरे अलफाजों से सब्सक्राइब है और खास करके तब आपने समय लिया सरकार सरकार पक्षन समय लिया कि हमें समय दिया जाए तो अगर ऐसा था तो 14 का वेट करना चाहीं था और करना कि मैं इसलिए कहूंगा कि देखिए कहीं ना कहीं एक मुस्लिम समाज पे कितना बड़ा हलवानी सहर में द तरीके से लहू लुहा नो रखी थी वो कह रही थी कि मुझे तो बंद करके जलाने का भी कहीं ना कहीं प्रयास किया था आप सबने वह फोटोस वगरा मैं देख रहा था बाचपी जी का इस चिर्मिला जगवार में सपाया बनुरा थानकों जब फूगा गया तो उनका भी जिन लोगों ने ये चीज़ किया है प्रसाशन के बाद तो आपने कह दी कि 14 तारिक का समय दिया गया था प्रसाशन को और थोड़ा इंतजार करना चाहिए था कोट में फैसला था वहां से जो भी बात होती उसके बाद आगे आपको करवाई करनी चाहिए थी आपने बात कह दोगा आपके साथ गलत होगा, वहली इस्वर देख रहा है, और इसका फैसला एक दिन नियाए पूर्ण होगा, तो उन्हें सब्र करना चाहिए था सब्र से कम नेना चाहिए था कोई बात नहीं इतने बरे समाज को ढोले जो चंद लोगों ने हरकत की और या चंद लोगों की अक्टिविटी से जो समाज को पर दाग लगा यह बिल्कुल मैटम इसमें कोई दोराय नहीं है कि समाज पर दाग लगा और ऐसा बंदमा दागा कि सायद इसको धुलते-धुलते सदियों लोग जाए बहुत बड़ी बात बहुत साथ लोग कैमरे पर आने से डर रहें क्योंकि यह पर परस्तेती वैसी हो लोग यह भी सोच रहें कि कुछ हमारे मुझ से निकल जाए अपनी बात को पूरी इमानदारी के साथ सब के सामने रखना चाहिए मैं एक दो चैनल को देख रहा था जिनोंने कहा इस बात को पुर्षाइस्ट आपर जाते रमीजारी कि जैसे जैसे की फोर्स्स के पर जबड की गूरी नहीं थी पूर्स काम थी ऐसे अनभिक की लोगों को उस फोर्स में सामिल किया गया जिनको वहां के बारे में कुछ पता ही नहीं थी पुलिस के संग बहुत बुरा सुलूक हुआ यह हमने देखा चैनलों पर भी देखा जो फुटेर वहां से जारी है उन पर भी देखा यह सब अच्छा यह जाता है तो दो जीसे वहां पे जन्संकिया इतनी जाबार है तो लोग ज्यसे इनोह ने भी कहा कि बहुत ही ज्वाहं फइक तरीके से वोी इलाखा है तोCP क्योंने खतर ना पर व देहीं बहुत है इंगी इन्होंने बात करते-करते-करता लुक्त समय नोटिस ही स्मय और पर जो है तो एक बस्ती के अंदर हें तो PB हटा तो हुआ जगे भी तो हैं वहां पर नजूल तो सभी है वह नजूल जमीन पाती करमल्कियों 50 चाल से लोग रह रहे आप इस कारवाही पर क्या कहेंगे? करने तो उसको परशाचन ने मारा भी और उसको बन करा दी ऊच्छान्सकी ने हट यह बहग जा करके अग़ पास की सारी मारकेट ऐसे दुखाने खोली नहीं घाल नाम नफीजामत अच्छा पहले तो कारवाही पर क्या को कितनी उम्रा थोगी बीस सब्चाइब लोग जाएंगे क्यों कि मैं कहीं भी देखना हुए तो पे गुना ही अक्षर फसता है और जो कशूर वार होता है वोन अब उन पचास हजारों में कैसे पता करें ये बेगुना कौन है कुछ है कि CCTV फोटो कि भीड तो हमने ये देखा कि बहुत सारी भीड भाग रहे हैं कि CCTV फोटो चेक के जा रहे हैं जो जो उसमें है तो उनके लिए जो देखो समीधान के साथ सब्सक्राइब सब्सक्राइब होती है उनकी मिलनी चीजिए फिर दूसरी चीज यह है कि अगर अभी जो वहां परशानिया है एक तो वहां पर कुछ सुनने मारा है मैं गया नहीं हू अपने खुछ से देखा यह चीज यह सुना है मैंने में जो सुना वाली जो बात है यही जो है अफवा में बदलती है नहीं लगता आपको मैंना अफवाहें भी हैं लेकिन कई बार ऐसा हुआ है जैसे इससे पहले भी छुट-पूट घटनाई हुई तो उसमें कहीं ना कहीं परशासन एडवांस एक्टिविटी करते वे दोनों समाज को अलग कर देता है उसका सुरक्षा की दिश्टी से कह लिजिए या सभी दन स सभी लोगों से बात करोंगी यह मतलब सोशल मीडिया पकिरा देखे होंगे कि आप लोगों में कट्ट अब हराता है मतलब इसे में विडियो डाला था इस एलाके में जैसे पहुंची और मैंने वहां दो मेरे कमें चैनल कर नाम है अब यूण को पढ़िएगा इतना जाधा इसलाम को लेकि लोग कह रहे हैं कि देखो कितना खतरनाक है यह लोग जहाँ जाधा रहते हैं वहीं पर उत्पात बचाते हैं यह सब एक क्लान है एक कम्यूंटी को बदनाम करने का हमने देखा है आप सायद दिल्ली से पहली बार यहां हलदवानी माई हैं अच्छी बात को बहुते हैं उस पर भी लोग कमेंट करेंट हैं कि हमको अंदर से ग्रानी होती है कि हमारे प्रती दूसरी समाज की कैसे समाज को सुनने पड़ते हैं देखने पर ही खिलने पर थे हाला कि हमारा आम बच्चों पर यह से नौजवान है इन सब के उपर क्या असर पड़ता है? मैडम, फिर वही बात होती है, फिर क्रिया की प्रतिकिरिया होती है फिर आदमी उत्तेजित होता है, दूसरों को गमेंट पास करता है फिर वो एक विवात का रूप लेता है, फिर जगड़े का रूप लेता है पुल जी उसी सब से बचने के लिए, बचाने के लिए दुनों समाज को अला ला करने काम करती है आप से अगर मैं पूछो, जब आप इसे कमेंट्स पढ़ते हो, जब आप लोगों के लिए कमेंट्स आते हैं पत्थर बाज हैं देखो यह लोग तो जहां पर रहते हैं वहां पर उत्पात मचाते हैं आप लोग यह सब कमेंट पढ़ते हो तो क्या सोचते हो अगर कोई भी किसी भी धरम को अगर आप गालियां देंगे तो जाइड सी बाते गुस्सा आएगा लेकिन इसमें सिर्फ यह एक अगर सही समझ अगर इनसान अपनी समझ से काम करेगा तो यह देखे है कि कुछ लोग भड़काने काम भी करते हैं उसमें कमेंट्स में कुछ उल यह गलत होता है अगर जो गलत है वो उसको गलत कहा जाएगा लेकिन जहां अगर इस चीज़ों को लेके चलते हो तो मैंने वही कहा भी कि अगर जो सीटीवी फूटेज देंगे जो जिनका कुसूर है आप उनको पकड़ो और जो भी अगर सजा बंती है जो भी कानून के क्योंकि खुलके जब मैं बात करूंगी तभी वह चीज़े बाहर आएंगे अच्छा यह जैसे इलाके में जब भी कोई ऐसी अतिक्रमन को हटाने वाली चीज़ हो यह फिर कोई भी ऐसी बात हो हिंदू-Muslim का दंगा हो तो उसमें भी हम देखते हैं दो चीज़े बड़ी और तीनों जगा मैंने एक ही तरह के का वो देखा आप पत्थर की बात कर रहे हम तो पत्थर कोई मुसल्मानी नहीं चलाता ह suivतोम ही चलाते हैं जो भी जब उनमने ड़ legis इसी तरह के आप जितने भी सोग अगर कैसे तो 50-90 परसेंट जो है हिंदू के निकलेंगे ये बदनाम करते हैं मुसलमानों और रही पत्थर की बात पत्थर सभी चलाते हैं ये मुसलमान को तो बदनाम करी रहे हैं लेकिन इसमें जो है सभी का होता अभी दरोगा को कितने हम क प्रशाशन भी दबाव में रहता है इसलिए पर शाशन भी दबाव में रहता है लेकिन फिर वीडियो देखेंगे वो कहेंगे कि जिस इलाके में ये हुआ तो उस इलाके में तो 90% वहां पर मुसलिमी अबादी ही है बदनाम तो मुसलमानी होगा ना आपके मैं घर पर जाकर कोई मार के डाल जाओं तो आप ही तो फस होगए नाम तो आप ही का लेगा इंदेंों आप बैंट व है उड़ियो में वी देखा है उधर से पहले पैले पुलीस की तरफ से भी पत्थर चले फिर उधर से भी उन्हों ने भी रियक्सन दिया है पहले पुलिस के पथर मानना लगी नहीं प्त्तर चले है उसमें आगे पत्थर मानने वाले कौन है सुरू में उसकी जांच निकालिया आप बढ़िया से जांच करा यह पता लग जाएगा आपको इमाम सब आपके कहींगे इन सब इतनी में बात इन से खुलके कर रहे हूँ है यसीन भाई बोल देंगे तोड़ों से क्योंकि इल्जाम आप ही करता कोई है भरता कोई है लहाज़ा हम तो लोगों को यही पेगान देते हैं कि हम सिर्फ अल्ब रब धुलालमीन को मानते हैं और उसी पे आपक्तवरों त्वक्क्न, अल्ल्ला पर भरोसा करो, वो ही हमारा हमारी मदद फर्ठाने वाला है बाकी जो भी कहे वो कहने तो ये नौजवान सुनते नहीं हैं कि इनको समझ नहीं हैं इस वज़े से ये सारी चीज़े होती हैं तो आप ये जो हल्दवानी में ये जो हुआ तो उसको सही मानते हैं कि गलत मानते हैं ये जो हमारे इमामों को बदनाम करते हैं हमारा इमाम एक भी ऐसा नहीं होगा जो गलत बात कहता हो वो यही समझाते हैं अपनी कौम को के भाई सब का एतराम करो इज़त करो खाने पीने का ख्या लखो कोई गरीब भूकर ना सोजाए सब का पूरा धियान रखना वो कभी किसी को गाली पत्थरबाजी ये कभी कोई इमाम नहीं सिखाता है ये सब बदनाम करने वाली कहानी है अच्छा और मैं क्योंकि और मैं लोग सुन रही थी तो आप कुछ बोलना चाहिए तो उसके बाद मैं अपना सवाल मैं कहना चाह रहा था भी आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बात रखना चाहता हूं कि जो उत्राखंड के हालाद पैदा की गए डेमो के डेमोक्रासी की नाम पर ये किये के का मैं बादार हो ना आपको उत्राखंड में देखिए उत्राखंड देव भूमी है और यहां पर अब हुतायत में जंगल है यहां पर फीर फकीर संत महात्मा जो भी रहे जंगलों में परवास किया जंगलों में रहे जंगलों में साधना की और वहीं व बढ़े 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 मंदीर आज भी अपनी जगा वनभूमी में विराजवान है और जो मुस्लिम समाज के धार्मी के चलते मजारात थी उनको तोड़ दिया गया सुबह अर्ली मॉर्निंग रात में तोड़ दिया गया उनको डिफेंस करने का मौकर नहीं दिया गया बिल्कुल उनके संग हड़धरमिता की बात की गई अगर आप ऐसे आप एक तरफा करवाई की जिए हम आपके साथ है अगर आपने काड़ गुदाम के सरकार से लिए बाबा की मजार की नोटिस दिया हनुमांगडी मंदी की नोटिस दिया तो इसी छेत्र में तेरा चवदा और धार्मी के सरे हैं काली चड़ मंदीर है सुर्या देवी मंदीर है सुर्या देवी मंदीर है भूमिया देवी मंदीर है यह तमाम मंदीर है जिनको कोई नोटिस नहीं दिया गया और में लिटन में जवाब आया है जिसको की मैं लेके मैंने आपसे कहा भी था भी कि मैं जिसको लेके हाई कोट जाओंगा हमने हाई कोट में कहा भी अपने काउंटर में हमारा मामला फिलाल हाई कोट में विचार दिने उसमें हमने कहा है इस बात को कि सरकार हमारे साथ भेदभावपून वरावे अपना रही है सिर्फ हमारे धर्म को टर्गेट किया रहा है जैसे इस मज़िद को नोटीस है कि बगल वाली को है? नहीं है लेकिन दूसरी बात यह नहीं उसके लावा और भी तो 14 है उनको क्यों नहीं है और हमाले हमाले केस में सुनवाई हो गई अपील भी खाईज हो गई हम हाई कोर्ट तक महुझे और वहाँ पर अभी तक केस पेंडिंग है वहाँ कोई जबाब नहीं आया भी तक कोई निर्णे नहीं उसमें तो यह अपने आप में दर्साता है कि किस तरीके से कारवाई कैसे हो रही है तो इसमें हमें हींद भावना होती है सब्सक्राइब करें अब मुझे सब्सक्राइब करें अभी अभी यहां पर यूशी सी कानून जो है वो पास हुआ तो इस पर आप जो मुसल्मान है उत्राखन के क्या कहेंगे इस पर देखिए मुसल्मान कुरान और हदीष को सर्वपरी रखता है कानून को नहीं आप मेरी पूरी बात हुआ दिजिए आप बीजमटो किये पहले सवाल पूरा आपने कर दिया आप हमारा जवाब भी प्रस हो दिजिए नहीं नहीं फूरिस्टॉप नहीं लेकिन उसी कुरान में सिख्षा दी गई है कि देश के हुकूमत के काउन का परन करो तो आप सर्वोपली क्या हुआ कानून ना जहां तक यूशी सी का सवाल है तो आप मेरी बहन है क्या आपको लगता है कि यह उन्होंने यूनिफॉर्म सीविल कोड के नाम पर जो लिविंग रिलेशन्शिप को वै पड़ा है तो मैं आपको मैं अपनी बी बात रख देती मेरी बातों पर फुल स्रॉप नहीं लगा मैं आपनी बात बोल रहे हूं लिविंग रिलेशन्शिप में कई सारे क्यों कि हम लोग डिली में रहते हैं तो बहुत सारे हम लोग ऐसे केसे देखते हैं कि दो पार्टनर को मानते हैं तो मिया भी भी नहीं अगर वो हिंदु धर्म को मानते तो पती पत्नी नहीं है तो हम लोग इकटे नहीं आगे उनके पास कोट में कोई कानून नहीं होता है तो शायद इस वजह से जो है सरकार नहीं का है कि आप अपने लिविंग रिलेशन्शिप को रेजिस् कि रिश्चे स्विकार नहीं करता है इस बात से सहमत है आप नहीं वहां और इस पर कुछ नहीं मैं भूलेंगे आप क्रकृया कुछ लमबी हो जाती है लेकिन तमाम कोट के तरवाजी खुलें तमाम जगा से नियां मिलता है क्या मुस्लिम समाज की लोग गए उन्हें नहीं आए भी मिला तीन तलाक के विरुजुक के सबके लिए कि जैसा कानून होगा तो इसमें दिक्कत क्या है कुरान के खिलाफ देखिए आज से पहले महिलाओं के लिए इसलाम में एक कानूनी रूप से राइट था प्रोपटी का आजबी है को रहे मना फर्माया जग तीन तलाग को मना फर्माया तो जाहिशी बाते वो उच्छित नहीं है उस पर काउन मुनाया कोई बात नहीं एक्सेट किया फिर उसके बाद अब आई आप हलाला पे हमारे इहां इसलाम में पूरी आज़ादी महिला को दी गई है कि निका के वक्त निका हमा बाते लेकिन वह अलग तो होगी ना उसके बाद अब परकिरिया अगर महिला को लगता है कि नहीं मुझे नहीं करना है देखिए जबरजस्ती मैंने का निकाहें मैंने को बिल्कुल नहीं मिलेगा कोई में देखिए का निया नहीं वाला एक्षन रूप है योगी जी माराज वाला उसकी मुझे से नहीं मिलेगा में ऐसा कुछ नहीरा होता तो उल्दानी में यह प्रतिगिरा नहीं होती लिए कौफ घुऊप होता मिनिट की मेरी लोगों से बात कि पर बात किया चाहे वह पथर बाजी पर बात कर लीुजे या फिर आप दंगो के ऊपर बात कर लेती हूं यह जिसे मैंने बहुत सारी जगे ये देखा है कि जहां पर और यह सोशल मीडिया पर आप लोग देखते होंगे। जहां 50 पर हो जाए 50 प्रतीशत से उपर, वहां पर तो समझों जो दूसरे समुदाय का जो लोग है उसको दिक्टानी ही आनी शुरू हो जाती जाहिए आप कश्मीर का वो ले लीजिए चाहिए आप नुग का ले लीजिए एक्जामपल चाहिए आप कहीं का भी ले लीजिए यहां जनसंख्या जादा हो जाती है इसलाम धर्म को मानने वाले मज़ब को मानने वाले लोगों की पर दिक्कत परिशानी आनी शुरू हो जाती है कि मैड़ckt, बड़ा कारणा बिरोजगार्य करें। क्यों क्यों कि उन्हों कि जब उन्होंने कुर्ण ही नहीं पड़ा। वेसे दिनी तालीम नेनी दुनियावी तालीम नेनी तो उनको अच्छ बुरेगी तैमीज होना मेरे लगता है कम होगा अब उसके बाद भड़काना अब मान लीजिए आप में से बते मीजी करें अगर मेरे में सहिन सिलता है मैं सिक्षित हूं तो मैं आपकी बात को इग्णू आफ़कान ओलन की तालीम, इस वजे से जो है यह चीजे होती है बिल्कॲ मज़कल इसकी बुनियांदी यह सिक्षा और दिननी तालीम, दूनलों बाते हैं दुनियावी तालीम, दीनी तालीम, कम होने की वज़य से या सब हरकते होती है पंचर सब civरते हैं आमों मुस्निम सम तो आपकी सिख्शा क्या कितना पढ़ें लिखिया है इंटर किया काम करते हैं मैं कार्ब इंटर है रख मैं एलंक्रिक्रिश्न कितना पढ़ें उसके बाद अधकर हुद्ध correct करना जो कुरान को पुरा गड़्यात कर लेता है मंटेदाट एंप जया चयाने को साफने करलें अब चपड़ों ही को सब्सक्राइब इसकार करल कर Kemal थी ऊप्सक्राइब किभीकी यह सोला अब इतने की चछटी का आपका एक you a सब्सक्राइब करते हैं कि अपने बात कहीं कि वह जो उग्रबाद हो गया या फिर जो भी आपने कहा कि मैंने जो सवाल आप से किया था कारण होता है कि असिक्षित होते हैं तो इस वज़े से होते हैं तो क्या लगता है यह बच्चा उस तरफ जाने का इसके पूरा पुरागर यह गलत संगत में बैठता है अगर उन लोगों के साथ बैठता है तो यह वैसी हरकती यह कर सकता है अब इनोंने आपसे कहा कि कुराने हिवजे है यानि इनोंने कुरान इनको कुरान कठन स्याद है अगर इनोंने कुरान की सिक्षा को बिलकुल दिल से ग्रण किया होगा उसको पड़ा होगा तो मेरा 200% नहीं 1000% दावा है कि यह गलत 1% भी होई नहीं सकते क्योंकि कुरान किसी को गलत सिक्षा नहीं देता कुरान पर तमाम रिसर्च हुए हैं अब यह जो हल्दवानी वाला जो इंसिडेंट हुआ इस पर अपने मुबाइल होगा आपके पास देखा आपने उसमें ठीक है तो क्या आपने उसमें पाया क्या कहेंगे आप उस घटना पर कहेंगे क्या भी दो-तिन दिन से तो नेट बंद कर जा था जो आने वाली जो नि लोग गरीब लोग खा रहें पीरें पता नहीं क्या करने उस पतिन जल रहा हुदर का इस पर आतिक्रमन को हटाने पर वहां पर कारवाई हुई पुलिस वालों को पर पत्थर फेके गए हैं पेट्रोल बं फेके गए फिर उसके बाद लोगों को ठाना जलाने के पूरा- याए शाया होना चाहिए था सभ कानून के इसाफ से चलना जाना के सब कुछ मिघं his है का मप एपना जो तोड़ ताड़ करती एक दम से निगहोना चाहे था आप महाँ पर होते तौट क्या करते हैं तो आप क्या करते हैं अगर आप महां पर होते था अपक्ष। यहां के लोगों से बातचीत हुई और आपने देखा कि यहां का मुसलमान है वो परेशान भी है एक तरीके से इन्हों ने मुझे बताए कि यहां पर जंगल का इलाका है तो जादा तर जो यहां पर आप मंदिर देखेंगे मजद सारे तो ऐसे नहीं होंगे किसी किसी में ही नोटिस होगा किसी किसी लगबख उत्राखंट के अंदर अगर देखा जाए तो आबादी से बाहर जंगलों के एरिये में लगबख लगबख 50% से उपर तो धार्मी किस्तल है धार्मी किस्तल मैंने यूं कहा कि वो सभी के हैं वो हिंदू समाज के भी हैं वो म हटना स्थल से थोड़ा सा दूर्ज हट करके मैंने आपको यहां की पूरी बाच्चित दिखाई है इसके साथ धन्यवाद